Welcome to apankaj98 education दोस्तों, आज हम आप लोग के लिए लेके आ गए हैं एक ऐसी वैकेंसी जो बच्चे आईटीआई कर चुके हैं उनके लिए वैकेंसी आ चुकी है सरकारी रिजल्ट पे गवर्नमेंट की तरफ से। तो उसके बारे में हम पूरा डिटेल आपके सामने लेके आए कि फॉर्म कैसे क्या होगा। जैसा थंबनेल से आप लोग जान चुके ही होंगे, तो भी मैं डिटेल लेके आ गया हूँ। तो वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिए, तभी आपको अच्छे समझ में आएगा कि क्या क्या चीज़ें वहाँ पे मांगी गई आपसे, क्या क्या चीज़ें हैं। तो इस वीडियो को आप लोग अंत तक देखिएगा और अगर मेरे चैनल पे आप लोग नए हैं तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग सबसे पहले मिलता रहे। तो आइए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं कि जो वैकेंसी आई है उसको हम लोग चेक करेंगे। आप अपने मोबाइल में सबसे पहले कहाँ पे जाएंगे, गूगल पे जाके टाइप करेंगे सरकारी रिजल्ट। क्या टाइप करेंगे, सरकारी रिजल्ट। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। तो आप इस पर क्या करेंगे, सिंपली सा क्लिक कर देंगे या आप पूरा टाइप करिए, कोई इशू नहीं है। और आपके सामने कुछ इस तरह से डैशबोर्ड खुल के आ जाएगा सरकारी रिजल्ट का। बहुत ही अच्छा तरीका से अगर आपका नेट चल रहा है तो सारे वर्क बहुत जल्दी जल्दी होते हैं। तो ठीक है, अब जैसा कि आपके सामने होम पेज देख रहा है पहले ही आपको, तो इसी पे आपको सरकारी रिजल्ट पे क्या कर देना है, सिंपली से एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा। मैं इसको डेस्कटॉप मोड में कर लेता हूँ, क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ कि कोई भी वर्क करिए मोबाइल पे तो डेस्कटॉप मोड में करके करिए, ताकि आपका मोबाइल एक कंप्यूटर स्क्रीन की तरह हो जाए। ठीक है, तो इसमें हम चलते हैं और मैं आपको लेकर चलता हूँ रिजल्ट वाले में। यहाँ पे देखिए, देखिए ठीक है, यहाँ पे तीसरे नंबर पे ही दिखा रहा है, मैं आपको दिखा रहा हूँ UPPCL technician, यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रीशियन online form. ठीक है, तो हम इस पर क्या करते हैं, सिंपली इसे क्लिक कर देते हैं इसी लिंक पे। तो आपके सामने कुछ इस तरह से देखिए आपके सामने खुल के आ चुका है। अब मैं आपको बता दूं यहाँ पे कि ये वैकेंसी देखिए एप्लीकेशन बिगिनिंग 1/7/2020, यहाँ पे देखने को आपको मिल रहा है कि 1/7/2020 से यह जो फॉर्म जो है चालू होगा। Last Date है यहाँ पे देखिए रेड कलर से आपको दिया गया है, जो कि यह जो 22/7/2020 को क्या हो जाएगा, यह एंड हो जाएगा। ठीक है, मतलब ये मात्र 22 दिन के लिए ही चालू हो रहा है आपका। ऑफलाइन पेमेंट जो Last Date 24 तक होगा और ऑनलाइन पेमेंट जो इसका होगा वो 22 तक ही होगा। जिस दिन फॉर्म का Last Date है उसी दिन आपका पेमेंट भी होगा, लेकिन ऑफलाइन पेमेंट आपका 24 तक मान्य होगा। ठीक है, तो इसका जो अगस्त में, इसका जो अगस्त में एग्ज़ाम होगा, अगस्त के सेकेंड वीक में एडमिट कार्ड अवेलेबल अगस्त में ही आ जाएगा। ठीक है, तो पेपर भी बहुत जल्दी ही होने वाला है। तो कितना अच्छा है कि आपका देखिए फॉर्म भी हो रहा है और पेपर भी बहुत जल्दी होगा।
अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं फ़ीस की, तो यहाँ पे देखिए जनरल ओबीसी की जो फ़ीस है वह एक हज़ार फ़ीस है। जनरल ओबीसी की आपकी फ़ीस कितनी मांगी गई है, यहाँ पे एक हज़ार मांगी गई है, ठीक है। अब यहाँ पे एक ऑप्शन और आप, आपका आ चुका है अदर का, आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पे एक ऑप्शन क्या है अदर का, तो अदर का दिया है यहाँ पे, तो इसका मतलब क्या होता है अदर स्टेट, ठीक है। तो अगर आप उत्तर प्रदेश में जनरल ओबीसी के हैं तो आपका फ़ीस जो लगने वाला कितना लगने वाला एक हज़ार। अगर आप उत्तर प्रदेश के बाहर के हैं, आप तब जनरल ओबीसी के रहें चाहे एस सी एस टी के रहें, तो भी आपकी फ़ीस कितनी लगेगी, एक हज़ार ही लगेगी। लेकिन आप उत्तर प्रदेश के अंदर के एस सी एस टी के हैं तो आपकी फ़ीस कितनी लगेगी, तब सात सौ रुपये लगेगी, ठीक है। Paid exam fees third debit card, credit card, net banking, ठीक है, किसी तरह से आप पेमेंट कर सकते हैं। फिर हम लोग आगे आते हैं, यहाँ पे देखिए age limit की बात करते हैं, तो यहाँ पे एज जो है अट्ठारह से आपकी चालीस साल ले लिया है। आप फॉर्म को इतने लोग के एज क्या कर सकते हैं, भर सकते हैं। टोटल post 608 post आई है। एलिजिबिलिटी की बात करें तो आपको मैं बता दूं कि यहाँ पे एलिजिबिलिटी आप देखने को मिला है class tenth high school exam with science math and subject with I T I N C B T certificate in electrician और इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिकल, ठीक है। तो यह दोनों चीज़ें रहने चाहिए आपके पास। यहाँ पे देखिए जनरल के लिए 245 post है, ओबीसी के लिए आपका जो है कितना post है एक सौ चौंसठ, और ई डब्ल्यू एस के लिए साठ है, और एस सी के लिए लिए एक सौ सत्ताईस, एस टी के लिए बारह post है। तो यह है। और यहाँ पे देखिए आपको पूरी डिटेल दी गई है, आप जाके इसको फॉर्म को मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप डायरेक्ट क्लिक करके इस फॉर्म पे आ सकते हैं, आपको टाइप करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पे देखिए आपसे सीधा बोला जा रहा है कि apply online link activate on एक सात दो हज़ार बीस को यह जो है आपका हो जाएगा। बाकी आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करके यहाँ से अगर आपको नोटिफिकेशन पढ़ना है तो पूरा फुल पढ़ सकते हैं। तो यह कुछ था जो फॉर्म आपका आ गया। मेरा काम देखिए, मैं कोशिश करता हूँ कि जैसे आप भले मोबाइल चलाते हैं लेकिन कुछ बच्चों को फॉर्म आता है पता नहीं चल पाता है या देख नहीं पाते हैं, टाइम नहीं मिलता है या कहीं बिजी रहते हैं, और तो मैंने सोचा कि मैं क्यों ना वीडियो बना के डालूँ कि फॉर्म आ चुका है, बाकी डिटेल आप जाके चेक किया करिए। अगर नहीं समझ में आता तो कमेंट किया करिए, मुझसे पूछिए, मैं आपको रिप्लाई देने का ज़रूर प्रयास करूँगा। बाकी आप अपने नज़दीकी दुकान पर जाके अपने मार्केट में फॉर्म को आप भरवा सकते हैं जब फॉर्म ऑनलाइन होगा। वीडियो यार अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर करिए और चैनल को मेरे सब्सक्राइब करिए। फिर हम लोग मिलते हैं नए वीडियो में एक नए टॉपिक था, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।